Hello friends, welcome to my channel Job Hunt with Swati. आज मैं आप लोगों के लिए नई Job अपॉर्चुनिटी लेकर के आई हूँ और ये अपॉर्चुनिटी आई हुई है PNB MetLife की तरफ से। PNB well known bank है, ये आपको पता ही है, और मेट लाइफ नाम से ये Insurance का work करती है। ठीक है, अब यहाँ पे हायरिंग किसके लिए हो रही है? यहाँ पे हायरिंग हो रही है FinancialAdvisor के लिए हो रही है। और ये अच्छी अपॉर्चुनिटी ये प्रोवाइड कर रहे हैं कि आईआरडीए का एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद इट्स अप टू you, मतलब आप पे डिपेंड करता है कि यदि आप Insurance की फील्ड में जाना चाहते हैं तो आप एज मतलब Insurance की फील्ड तो रहेगी ही, आप एडवाइज़र की फील्ड में जाना चाहते हैं, एडवाइज़र बनना चाहते हैं, या आप मैनेजमेंट की टीम में रहना चाहते हैं। ठीक है, तो इसकी एलिजिबिलिटी क्या है? एलिजिबिलिटी देखिए, यहाँ पे क्वालिफिकेशन इन्होंने हालांकि नहीं दे रखा है, जनरली कहीं टेंथ ट्वेल्थ ऐसा ही होता है। ठीक है, तो ट्वेल्थ ही मान के चलिए आप। Do you have what it takes to be a PNB MetLife FA? तो ठीक है, F A means FinancialAdvisor. तो यहाँ पे इन्होंने कुछ क्वालिटीज़ दे रखी है कि ये आप में स्किल्स होनी चाहिए, entrepreneurial skill, selling and influencing ability, good communication skill, perseverance, planning and organising skill, high values and ethics, openness to learn. मतलब आपकी बिजनेस स्किल अच्छी होनी चाहिए, सेलिंग स्किल अच्छी होनी चाहिए, कम्युनिकेशन अच्छा होना चाहिए, तो पोलाइटनेस होनी चाहिए, दूसरों को अच्छे से समझा सकें पोलाइटली, ये स्किल्स आप में मांगी गई है। ठीक है, अब चलिए आपकी प्रोफाइल के बारे में देख लेते हैं। देखिए प्रोफाइल इसमें क्या है, आपके insuranceadvisor की है और ये जनरली जो होती है ये कमीशन बेस्ड होती है। ठीक है, इस ऐसे किसी भी जो कंपनी में आप जाने के लिए insuranceadvisor का work करने के लिए सबसे पहले आपको आईआरडीए का एग्ज़ाम क्वालिफाई करना होता है। ठीक है, तो आईआरडीए का एग्ज़ाम जो होता है वो कंपनी ही कराती है जहाँ पे आप अप्लाई करते हैं। ठीक है, जैसे कि आपने एचडीएफसी में अप्लाई किया या आपने यहाँ PNB में अप्लाई किया, तो वो पहले कंपनी आपको आईआरडीए का एग्ज़ाम क्वालिफाई कराएगी, उसके लिए ये कुछ फीस लेगी। ठीक है, अब पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ, छः सौ, ठीक है, क्योंकि ये थोड़ा सा वेरिएबल भी हो सकता है कुछ कुछ सिचुएशन को लेकर के। ठीक है, तो करीब पाँच छः सौ के अराउंड ये आपकी फ़ीस लेगी। ठीक है, पहले मैं आपको ये बता देती हूँ। Working with PNB MetLife as a life insurance agent, what does your profile entail? तो देखिए इसमें आपको क्या करना होगा, identifying prospects, determining their needs, offering the right solution, collecting references, enhancing knowledge, being compliant and ethical, being disciplined. इसका मतलब ये है कि आप जैसे Insurance का work करते हैं तो उसके लिए समझिए पूरा आपको केवाईसी आपको चेक करना होगा और उनकी रिक्वायरमेंट को समझना होगा कि क्या रिक्वायरमेंट है, उनको आपको समझाना होगा और खुद की भी अप, अपने भी जो नॉलेज है उसको भी इंक्रीज़ करना होगा। ठीक है, तो ये आपका प्रोफाइल रहेगा। ठीक, करियर स्किल ट्रेनिंग, तो देखिए इसमें आपकी ट्रेनिंग होगी, ठीक है। ट्रेनिंग में क्या क्या आपके पार्ट्स होंगे, देखिए जैसा मैंने आपको बताया I R D A I, पहले I R D A था, बाद में फिर ये I R D A I हो गया। एग्ज़ाम एंड लाइसेंसिंग, तो इसका एग्ज़ाम जो है ये कंपनी आपको कराएगी, कुछ फीस लेगी पाँच छः सौ, अभी इन्होंने दिया नहीं है, ठीक है। अब है फिर उसके बाद ये एग्ज़ाम आप क्वालिफाई कर लेते हैं, पचास क्वेश्चंस होते हैं, उसमें से आपको एट्टीन मार्क्स लाने होते हैं उसको पास करने के लिए, ठीक है। और वो पास करने के बाद उसकी ट्रेनिंग ये देंगे, ठीक है, उसका नोट्स देंगे, ट्रेनिंग देंगे, उसके बाद आपको ये एग्ज़ाम देना होगा, क्वालिफाई करना होगा। उसी जो आपको नोट्स देंगे ना उसी में से क्वेश्चंस आएंगे। क्लासरूम ट्रेनिंग मतलब उसको क्वालिफाई करने के बाद आपकी फिर से classroom training on knowledge and skill, तो उसके बाद ये आपको इस ट्रेनिंग जो होगी वो insuranceadvisor के पर्पज़ से होगी, ठीक है, एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद। फिर आ जाता है third, in agency on the job training, ठीक है। फिर आप एजेंसी में on job, on job training क्या होती है कि आप Job में भी हो और प्लस आपकी ट्रेनिंग भी बीच-बीच में होती रहती है, ठीक है। तो अब है C S T trains you for the I R D A I licence exam, वही मैंने जो आपको बताया I R D A के एग्ज़ाम के लिए आपको ये ट्रेन करेंगे, फिर उसके बाद आपको क्वालिफाई करना होगा, वो सारी चीज़ें ये लिखी हुई है। What is my career path? Career path देखिए इन्होंने ये दिया है कि as a PNB MetLife advisor in an insurance career you have the choice of building your own practice to advise customers और you can develop your managerial skills to manage your own team of advisors. तो आपका जो पाथ है क्या है, ये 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 पाथ है कि आप इसमें चाहो तो आप एज insuranceadvisor ही अगर आप बहुत अच्छी तरक्की कर रहे हो तो उसमें जा सकते हो, ठीक है। अगर आपको उसमें बहुत अच्छी कमीशन मिल रही है, बहुत अच्छे आपके उसमें रिलेशंस बन गए हैं, ठीक है, तो बहुत अच्छा आपको प्रॉफिट हो रहा है तो आप उसमें चले जाओ। अगर आपको लगता है कि नहीं ये टारगेट वाला work लग रहा है आपको कि नहीं हो रहा है आपसे, आप नहीं कर पा रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हैं इसमें आप you can develop your managerial skill to manage your own team of advisor. तो जो एडवाइज़र्स की जो टीम है उसको भी आप मैनेज कर सकते हो, ठीक है, ओके। तो मतलब डिपेंड्स ऑन you कि आप किस में आगे बढ़ना चाहते हो, मैनेजेरियल में आगे बढ़ना चाहते हो या insuranceadvisor ही बने रहना चाहते हो, ठीक है। What support will I get? Work space support है, मार्केटिंग एंड सेल्स सपोर्ट है, मैनेजेरियल गाइडेंस है आपको। What kind of compensation and rewards do I receive, ये पढ़ देख लेते हैं। PNB MetLife financial advisors enjoy some of the most attractive compensation packages in the insurance industry, मतलब Insurance इंडस्ट्रीज जो भी है उसमें ये बहुत अच्छा पैकेज प्रोवाइड करते हैं। These packages are commission based and competitive. तो कमीशन मिलता है और कॉम्पिटिटिव है, मतलब कि इतनी सारी कंपनीज हैं तो हायर ही देते हैं, बहुत लो नहीं देते हैं कि आप दूसरे इसको छोड़ के दूसरे में चले जाएँ ना। तो कंपटीशन जहाँ हो जाती है वहाँ पे अच्छे एम्प्लॉयज़ को रखने के लिए लोग अपना कमीशंस वगैरह अच्छा हाई रखते हैं, ठीक है। ओके, फिर ये पढ़ लीजिएगा क्या है कमीशन रेट वगैरह, देख लीजिएगा। प्रोफेशनल रिकॉग्निशन, देखिए आपका ये ऐसा work है कि आपको रिकॉग्निशन तो मिलेगी क्योंकि ये ऐसा रिलेशन बनाने वाला work है, ठीक है। तो ये भी बहुत अच्छी बात है कि आपको लोग जानेंगे कि आप FinancialAdvisor हो, ठीक है। तो इसका जो लिंक है, ओके, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, इसके लिए आप अप्लाई कर दीजिएगा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा क्या प्रोसेस है इसका। मैं एक बार फिर से बता देती हूँ। इसमें आप अप्लाई करेंगे, उसके बाद ये आपका आईआरडी का एग्ज़ाम होगा, उसके लिए ये कुछ पाँच छः सौ रुपये आपसे फ़ीस ले सकते हैं। तो ये मत घबराइएगा मत कि ये मैं पैसे क्यों दूँ, ठीक है, वो होता ही है क्योंकि बिना आईआरडीए का एग्ज़ाम क्वालिफाई किए आप Insurance के इंडस्ट्री में नहीं जा सकते हैं, राइट। तो वो आपको क्वालिफाई करना ही होगा। उसको क्वालिफाई करने की उसकी भी ट्रेनिंग होगी, मतलब आईआरडीए की ट्रेनिंग देंगे, फिर आईआरडीए का एग्ज़ाम होगा, ये कुछ दिनों में, पंद्रह दिन एक महीने के अंदर होगा। फिर उसके बाद आपकी Job पर्पज़ से ट्रेनिंग होगी, राइट। और उसके बाद आप अपना Job स्टार्ट कर सकते हैं। और उसके बाद on job training, on job training मतलब जैसे आपको Job रहते हुए भी आपकी मीटिंग वगैरह होती है ऑनलाइन, वो होगी। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। और ये आप।